आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूं आज के इस वीडियो में और आज इस वीडियो में मैं आपको एक स्वेटर का रियूस करना बताऊंगी स्वेटर हो काडिकन हो या कुछ भी हो वूलेन हो आप इसको बहुत अच्छे तरीके से रियूस कर सकते हैं तो देखे मैं ये धोड़ा संव…… जो मेरे बच्चे का है और वह बढ़ा हो चुका है तो जोटा भी हो चुका है है और इसमें कहीं बीच बीच में फड़ पर चुका है तो किसी को देना जैसे लोग मुझे कहते हैं डालते हैं कि आता रसकाँ सकते हैं इसे कपड़ों नहीं इस कपड़ों क्थ करना बहुत बचाते है शिफ करते हैं जैसे कि आप दूसरों को ваш है नहीं ध zaretts denial तो ये भी सेम वैसे ही है अगर आप चीजों को रियूज करते हैं तो कहीं न कहीं हम अपनी mother nature की help करते हैं क्योंकि बहुत सारी चीजी पानी लाइट बहुत सारी चीजे तो इस तरीके से आप समय भी बचाते हो आपनी वहागी सोर्से को भी सेफ करते हो इस clothes से आज मैं आपको तीन तरह की DIY करके बताऊंगी जो आपको इसी winter में बहुत काम आएंगी चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले इसकी sleeves को हटा देते हैं क्योंकि जो भी problem है इसके पीछे portion में है पीछे ही फटा हुआ आगे का देखिए जो stickers लगे हैं यह इस तरह का जो दो cat है यह अच्छी condition में सुंदर लग रहा है तो इसको इस तरीके से यूज करेंगे कि यह attractive लगे और जो भी बने वो सुंदर लगे स्लीज को cut कर रहें तो पहला DIY स्लीज के साथ है इन स्लीज को कुछ अच्छा था बनाते हैं तो देखिए स्लीज को दोनों को हटा दिया है तो आप स्लीज को यूज करेंगे लेकिन आप ध्यान दें अगर स्लीज में problem हो तो आप स्लीज फटा करके इस तरह की hoods को ना विद तरीके से निकालूंगी कि जो खराब portion हो कर जाए तो यह एक अच्छा एडिया आप इस तरह से विदाव स्लीज भी बना सकते हैं थोड़ी सी हलकी हुलकी ठंड में अभी आप पहन सकते हो तो चलिए इसको करते हैं साइड में अभी स्लीज को यूज करते हैं तो यहां पर म बनाऊंगी और आपको जिसके नाब कभी बनाना रहा है इस तरीके से पहना ले देखिए इस तरीके से आपको डालना है पैर उपर ले कि जू beim महरा हैं जो लास्टिक आपन से पहनना है और नीचे इस तरीके से ऑब्रेंस कर ले ना है तो यह आपको जितना चौड़ा CEO और इसको इस तरीके से ड्रॉ कर लें, तो ये मैंने इस तरीके से ड्रॉ कर लिया, ठीक है, आपको लंबा चाहिए तो आप और उपर कर लिजे तो ये लंबा हो जाएगा, बस आपको पैरों पे इस तरीके से ड्रॉ करना है, तो ये बहुत ही सिंपल तरीका है, सौक बनाने कर लेंगे तो यहां पे दोनों पीसे को मैं रख रही हूं इस तरीके से उस पर निशान लगा ले रहे हूं कि दोनों में देखें निशान लगा लिया और इसको कट कर लिया एक जैसा अब आपको इसको सिलना है और जहां पर बस कटिंग करिया आपको उतना ही सिलना है और कुछ तो यह देखिए दोनों सॉक्स एकी स्टेच में रेडी हो गया है यह देखिए कितना स्टेचेबल है और यह कुल्टेट फैप्रीक है मतलब यह बहुत मुटा है और जैकेट से आपने देखा होगा बहुत ही सॉफ्ट है मिल्की फैब्रीक है तो अगर ऐसे एक अप्टे हों तो उसका सॉक ज़रूर ट्राय करिएगा बहुत बहुत कमपटेबल रहता है और सेकेट एडिया के लिए आपको चाहिए अपना फुराना कुशन जी हां मैं इससे कुशन कवर ही बनाऊंगी और यह बहुत सुन्दर लगे तो आप इसको बस अंदर डालने और इसको छोड़ करके आपको बस निशान लगाना है तो सबसे पहले अड़ेस्ट कर लें क्योंकि स्ट्रेचेबल कपड़े होते हैं वूलन थोड़े से तो आपको इसके फिटेड ही रखना है बहुत लूद नहीं रखना है क्योंकि जब इसके फिट होंगी ना तब ही अच्छी लगती हैं तो मैं इसको इस तरीके से अड़्यक्त कर रहे हूं और इसको ठीक करके फिस में निशान लगाएंगे तो यह देखे पूरा आ रहा है लेकिन उपर के साइड में यह आर्मोल वाला हिस्सा आ रहा है तो क्योंकि यह चोड़ा है तो मैं यहां से इस तरीके से निशान लगाऊंगे और इसको इदम स्ट्रेट निशान लगा करके बाकि एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर दूंगी और देखे मैं फ्रंट पे रख रही हूं इसलिए मैं कोई इस तरह से बिसर्फ दो निशान लगाऊंगी और इसको सीधा अपने आइडिया से इसको कर दूंगी आप चाओ तो यहां पर पिन लगा सकते हैं या फिर कुछ भी हलका सा निशान लगा सकते हैं लाइट में ठीक है अब मैंने कुशन हटा दिया है अब इसको पलट लें और निशान लगा करके आपको बस सीधा सिलना है तीन तरफ सिलेंगे बाकी एक साइड में इसमें चेन लगाएंगे तो इस तरीके से मैंने निशान लगा दिया है अब इसको सीधा पूरा सिल लेंगे बाद में इसकी क करेंगे तीनों तरह सिलने के बाद अब एक साइड ओपन कर रहा है यहीं से हम इसमें चेन हैट करेंगे तो यह देखे चेन इसको लगाएंगे और चेन भी मेरे पुराने कुशन कवर की है जो खराब उचुका था इसे पहले मैंने डियाइवे कर रहा था तो यह उसी की चेन है तो देखे पोशन को इस तरह एक पोशन को तरह सिलना है जब पल्टेंगे तो अपने आप यह सीधा हो जाएगा और साइड में इसको लॉक लगा लें तो आपको यह पूरा कंप्लीट हो जाएगा तो यह देखे एकदम पर्फेक्ट कुशन बन करके रेडी हो जुगा एकदम अच्छा बना है और यह देखे अंदर एकदम बढ़िया फिटिंग है चेन के साथ आप कभी भी निकाल सकते हैं वाश कर सकते हैं और सबसे अच्छी बात इस स्टीकर का बहुत अच्छे सी यूज हुआ है तो बच्चों का स्वेटर है बच्चों के कमरे में रखेंगे उन यहां का कि बाकी दो आइडिया मेरे हैं और इसको बस जो हुड है ना इसको आप उपन करके मतलब कर लें और इसको तरीके से फोल्ड करना थे तो देखेंगे हलका सबसकर देना है इक साइट में निशान लगाना और आप इसको स्टेच कर लिए मैं कैब बनाऊंगी और तो इससे आप अपने लिए भी कैब बना सकते हो तो मैं ऐसे कैब तो बनाऊंगी बनाऊंगी लेकिन एक और आइडिया मेरे अभी माइन में आया तो मैं आपको उसको भी बता के दिखाते हूँ कि शायद आपको वो भी पसंद आएगा तो इसको बस हलका साय से राउंड देख करके सिल लेंगे सिर्फ एक तरफ क्योंकि एक तरफ तो अल्रेटी राउंड है इसको बस इस तरीके से सिलना है और जब नीचे आए तो इसको बस मशीन को एक दो बार ऊपर नीचे कर ले तो यह अपने आप लॉक हो जाएगा उसके बाद एक्स्ट्रा हाफाफ इंच छोड़कर करके कट कर ले तो इसको आप टर्न कर ले और इसको शेप दे दें इस तरीके से तो यह पूरा कंप्लीट हो गया है है ना बहुत सिंपल अच्छा इसको तो मैंने कैप बनाया है लेकिन अगर आप ध्यान दे तो इसको आप एक और तरीके से यूज कर सकते हो विंटेर्स में जब हम चाय पीते हैं तो इसमें आप अपनी केथली वगरा रख सकते हो तो देखने में भी बहुत अच्छा लगे हो दोनों ही बहुत मज़दार हैं दियाइवाई और आज के तीनों डियाइवाई बहुत ही सिंपल रखे मैंने इतने सिंपल है कि इसको कोई भी बना लेगा सिर्फ एक ही स्टिच करनी आपको यह और यह रेडी हो जाएगा तो आप इतको साही से यूज भी करके देखते कि कैसा लगेगा तो यह देखिए एक ही क्लोथ में तीन अलग अलग चीज़े बढ़ चुकी हैं पूरी विंटर्स के लिए और आप इसको बहुत अच्छे से यूद भी कर सकते हो और जो इसका कुशान है यह तो बहुत ही सुंदर बना है बहुत बढ़ी अलग रहा है और किसी तरीके से आप पहने यह देखिए तो कैब देखिए बनाना बहुत ही सिंपल इसको जरूर ट्राय करिए को और सबसे मज़ेदार व्याइवाई तो यह है जो बहुत ही प्यारा लग रहा है और बच्चों को भी बहुत पसंद आया तो यह है कुशन आपको भी बहुत प यूजए फूलै तो अगर आपको पसंद आया हो तो जरूर लाइक करेगा कमेंट करेगा और शेयर करेगा और आपने अभी तर इसको अप्स्क्राइब नहीं किया है तो उसको जल्दी से सब्स्राइब कर लें ताकि आपको इसी तरह के अच्छे और यूस्फूल वीडियो देखने को मिलते रहें तो फिर मेलेंगे तब तक लिए बाइबाइब एंट टेक केर